जय माता दी दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि आप शीघ्र विवाह के लिए कोई ऐसा उपाय क्या कर सकते हैं जिससे कि आपकी शादी, आपके बच्चों की शादी या जो भी आपके रिश्तेदार में जिनकी शादी नहीं हो पा रही है वो बहुत ही जल्दी पक्की हो जाए। तो सबसे पहले हमें ये जो उपाय करना है वो आप ध्यान रहे, आपको नवरात्रि के समय करना है। अगर नवरात्रि में पंचमी के दिन आप करते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, नहीं तो कोई भी दिन आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ चाहिए एक आम का पत्ता। यहाँ पर मैंने आम का पत्ता लिया, थोड़ा बड़ा साइज़ का लेंगे हम, क्योंकि हमें यहाँ पर जो उपाय करना है उसके लिए हमें इसको साइज़ जो होनी चाहिए उसकी बड़ी होनी चाहिए। तो मैंने थोड़ी सी हल्दी को भिगो दिया है और थोड़ा सा रोली को भी भिगो दिया है। तो अलग से हमें हल्दी के जो जो चावल होते हैं वो पीले चावल करके पहले से रखना है और लाल जो चावल है रोली में भिगोकर वो भी पहले से तैयारी करके रखना है। तो सबसे पहले हम एक हल्दी का स्वास्तिक बना लेंगे। यहाँ पर जो स्वास्तिक हम बना रहे हैं वो हल्दी से बनाएंगे। हल्दी में थोड़ा सा पानी या फिर गंगा जल मिला के आप इसको गीला कर लें और इससे हमें हल्दी का एक स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक हमेशा ध्यान रखें, आपको बढ़ता हुआ बनाना चाहिए, इसलिए चारों कोनों में आप उसको बढ़ता हुआ बना दें, उसकी चारों बिंदियां रख दें और इस तरीके से आपको एक स्वास्तिक बना लेना है। और इसमें हमें जो चावल रखना है, जो बीच में हमें इसके रखना है रोली वाले चावल। तो ये बात का ध्यान रखें आप कि इसमें रोली वाले हमें चावल रखना है। तो मैंने यहाँ पर रोली वाले चावल रख दिए हैं, यानी कि लाल चावल हमने रख दिए हैं। अब हम एक और स्वास्तिक बनाएंगे। अब वो जो स्वास्तिक बनाएंगे वो हम बनाएंगे रोली से। जी हाँ, लाल कलर का हमें स्वास्तिक बनाना है। इस तरीके से आपको एक आम के पत्ते में दो स्वास्तिक बनाना है। और ये जो उपाय है आप यकीन मानेंगे ये हमें आ, और बहुत सारे उपायों के लिए होता है। धन संबंधी परेशानियों के लिए भी ये निवारण करता है। धन से कोई भी अगर आपका कोई बरकत नहीं हो रही है या फिर आपका कोई रुका हुआ काम है, उससे भी ये आपको एक सफलता प्राप्त कर, कराता है। तो ये बहुत ही अच्छा होता है, खास करके मांगलिक कार्यों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। अब हमने जो रोली वाला सातिया बनाया है, स्वास्तिक बनाया है, उस पर हम पीले चावल डाल देंगे। और ये पत्ते को आपको माता रानी के चरणों में रखना है और उनसे प्रार्थना करना है कि आपके घर में जो भी शादी योग्य हैं उनको अच्छा वर या अच्छे कन्या, अच्छी कन्या मिल जाए और उनका शादी बहुत जल्दी पक्की हो जाए। तो अगर आप ये उपाय करते हैं तो आ, बस आपको तीन महीने के अंदर ही आपकी शादी, जिसके लिए भी आप ये पूजा कर रहे हैं, उसकी पक्की हो जाएगी। बस पूरे भाव से, पूरे मन से माता रानी के नाम लेकर आपको स्मरण कर कर उनका भजन करते हुए आपको ये विनती करना है, ये प्रार्थना करना है। बस इस तरीके से आपको करना है और आपकी शादी पक्की हो जाएगी पक्का से। तो ये आप उपाय जरूर करके देखें। आपकी धन संबंधी भी कोई परेशानी है तो उसका भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
और अगर आपको ये नहीं पता है कि नवरात्रि में पूजा अर्चना कैसे करनी है तो वो वीडियो डली हुई है मेरे चैनल पर। नेक्स्ट वीडियो मेरी होने वाली है कि हमें हमें हवन कैसे करना चाहिए नवरात्रि में, तो वो पूरी संपूर्ण विधि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे सभी को ज्ञान प्राप्त हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।